निगमकल्पतरोर्गलितं फलं शुकमुखादमृतद्रवसंयुतं पिबत भागवतं रसमालयं मुहुरहो रसिका भुवि भावुका। रस के मर्मज्ञ भक्तजन, यह श्रीमद्भागवत वेद रूप कल्पवृक्ष का पका हुआ फल है। श्री सुखदेव रूप तोते के मुख का संबंध हो जाने से यह परमानंदमयी सुधा से परिपूर्ण हो गया है। इस फल में छिलका, गुठली आदि त्याज्य अंश तनिक भी नहीं है। यह मूर्तिमान रस है। जब तक शरीर में चेतना रहे तब तक इस दिव्य भगवत रस का निरंतर बार बार पान करते रहो। यह पृथ्वी पर ही सुलभ है। श्रीमद्भागवते महामुनिकृते किं वा परैरीश्वरः सद्यो हृद्यवरुध्यतेऽत्र कृतिभिः शुश्रूषुभिस्तत्क्षणात्। इसमें शुद्धांतःकरण सत्पुरुषों के जानने योग्य इस वास्तविक वस्तु परमात्मा का निरूपण हुआ है, जो तीनों तापों का जड़ से ही नाश करने वाली और परम कल्याण देने वाली है। अब और किसी साधन या शास्त्र से क्या प्रयोजन। जिस समय भी सुकृति पुरुष इसके श्रवण की इच्छा करते हैं, ईश्वर उसी समय अविलंब उनके हृदय में आकर बंदी बन जाता है। इसलिए भागवत शास्त्र का अध्ययन करें और इसका पाठ करें। अब मैं भागवत शास्त्र की वंदना करता हूँ। यत् कामिनी केलिकलापकुण्ठित कामोप्यकामा विमदो बभूवः तं मानिनी मानद मानदं सदा श्रीमोहनं मोहनमानतोऽस्म्यहम्। यस्याङ्घ्रिपङ्कजपरागपरप्रभावात् भूत्वा कृति कृतिमतां श्रुतिमाचरामि। तं सद्गुरुं सतत सर्वसुखं सदग्र्यं वन्दे सदा विमल बोधधनं विचित्रम्। व्यासं व्यासकरं वन्दे मुनिं नारायणं स्वयं यतः प्राप्तकृपालोका लोका मुक्ता कलैर्ग्रहात्। श्रीधरं श्रीधरं वन्दे श्रीधरैकपरायणं यस्यैव श्रीप्रसादेन श्रीधरेयं कृतिः कृता तां श्रीभागवतीं गाथां वंदे जुगलरूपिणीं। बोलिए भागवत शास्त्र की जय, जुगल रूप कृष्ण राधा महारानी की जय। जय श्री।